हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
KPS Malhotra जो कि NCB के डेप्यूटी डायरेक्टर हैं, वो पहुँच चुके हैं NCB के दफ्तर में मुंबई में। अब तीनों अधिकारी इस वक्त थर्ड फ्लोर पर मौजूद है NCB की बिल्डिंग के, समीर वानखेड़े, अमित गवाटे और KPS Malhotra. इन तीनों को जिम्मा सौंपा गया है पूछताछ का। आईओ है बाकायदा समीर समीर वानखेड़े इस पूरे केस में। KPS Malhotra डेप्यूटी डायरेक्टर हैं NCB के, जो पहुँचे हैं दिल्ली से बाकायदा इस पूरे के पूरे केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। और अब खबर मिल रही है कि KPS Malhotra भी वहाँ पहुँच चुके हैं। सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी मनोज का। मनोज, क्या जानकारी है, कहाँ थे इस वक्त अब तक KPS Malhotra?
जी जरूर, कहीं ना कहीं इसी केस के इन्वेस्टिगेशन में या फिर यूँ कहें कि शायद हो सकता है कहीं और पर मीटिंग रखी गई हो, क्योंकि मीडिया का जमावड़ा यहाँ पर बहुत ज्यादा था और KPS Malhotra पहुँच चुके हैं, समीर वानखेड़े पहुँच चुके हैं और जो तीसरे अधिकारी हैं वो भी अंदर मौजूद है। और रूबिका, कुछ ही देर बाद वो सवाल जो ABP News अपने दर्शकों को दिखा रहा है लगातार, उन सवालों के जवाब अब rhea chakraborty से लिए जाएँगे और बहुत मुश्किल भरा होने वाला है सेशन रिया के लिए, क्योंकि रिया को सवालों के जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बहुत तीखे सवाल हैं और सीधे सवाल होंगे। और रिया को, रिया क्योंकि लगातार इस केस में बार बार झूठ बोलती आ रही है और वो झूठ का सामना आज रिया को करना पड़ेगा। और कि जिस तरीके से जब बाद में क्रॉस क्वेश्चनिंग होगी, उसके बाद जब पूछा जाएगा तब रिया की मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ेगी, क्योंकि शोविक ने और मिरांडा ने साफ कर दिया है कि रिया, रिया ही वो है जो ड्रग्स मंगवाती थी, पैसे भी रिया देती थी और वो पैसे Sushant Singh Rajput के अकाउंट से निकाले जाते थे। तो पहला सवाल यही होगा कि क्या रिया ड्रग्स लेती थी। जो पहला सवाल पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा। और वही जो हम सवाल लगातार अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं वो पूरी एक लंबी फहरिस्त तो है ही, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे जो पूछे जाएँगे और कुछ ही देर बाद अब पूछताछ जो है, प्रॉपर जो पूछताछ है वो शुरू होने वाली है। जी।